नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन धारकों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। सरकार द्वारा जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की पेंशन राशि को ट्रांसफर करना प्रारंभ कर दिया गया है। तीन हजार रुपये से नौ हजार रुपये तक की पेंशन राशि सरकार इस बार ट्रांसफर करेगी। फरवरी महीने में ही ये पेंशन राशि लाभार्थियों को दी जाएगी, इन पेंशन धारकों के बैंक खाते में ट्रांसफर करेगी। यदि आप भी सरकार से दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा में से किसी भी एक पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आपकी भी पेंशन बनी हुई है, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है। देखिए, बहुत से ऐसे पेंशन धारक हैं जिनकी पेंशन पिछले तीन महीने से, छः महीने से या सात महीने से या आठ महीने से रुकी हुई है। बैंक खाते में पेंशन राशि नहीं पहुंच रही, पेंशन का लाभ नहीं मिल रहा है। तो ऐसे पेंशन धारकों को क्या कार्य करना होगा ताकि उनको समय-समय से पेंशन का लाभ मिल सके और जो रुकी हुई पेंशन है वह भी उनको प्राप्त हो सके। तो सभी जानकारी डिटेल वाइज में आपको मिलने जा रही है और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यह भी बताएंगे कि आपको फरवरी महीने में पेंशन मिलेगी या फिर मार्च के महीने में पेंशन राशि आपके बैंक खाते में ट्रांसफर की जाएगी। काफी लंबे समय से पेंशन धारक अपनी पेंशन का इंतजार कर रहे थे, जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की पेंशन कब आएगी। सरकार द्वारा सभी पेंशन धारकों का इंतजार समाप्त कर दिया गया है। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और जो आज का नया अपडेट है, किनको पेंशन मिलेगी और किनको नई ट्रांसफर की जाएगी, वह भी जानकारी हम आपको दे देते हैं। देखिए, सरकार द्वारा तो जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की पेंशन राशि को ट्रांसफर करना प्रारंभ कर दिया गया है। लाखों ऐसे पेंशन धारक हैं जिनके बैंक खाते में पेंशन राशि नहीं पहुंच पाएगी, उनको पेंशन का लाभ नहीं मिलेगा। किनको नौ हजार रुपये मिलेंगे वह भी हम आपको बताएंगे। तो देखिए, वे कौन से पेंशन धारक हैं जिनको ये पेंशन राशि नहीं मिल पाएगी, क्यों नहीं मिल पाएगी वह हम आपको बता देते हैं। जिन पेंशन धारकों ने ekyc नहीं कराया उनको पेंशन नहीं मिलेगी। दूसरा कारण, एनपीसीआई भी मैपिंग नहीं कराया, उनको पेंशन नहीं मिलेगी। तीसरा कारण, जिनका बैंक खाता जॉइंट है, जॉइंट बैंक अकाउंट है, उनको भी पेंशन नहीं मिलेगी। अगले पॉइंट के बारे में बताते हैं। देखिए, यहां पर अगला पॉइंट यह कहता है कि जिस किसी पेंशन धारक के एप्लीकेशन फॉर्म में गलतियां हैं तो उनको भी पेंशन राशि नहीं दी जाएगी।
देखिए साथियों, pension में एक न, माफ़ कीजिएगा, नया नियम तो नहीं कह सकते, एक नियम यह भी ऐड कर दिया गया है, जोड़ दिया गया है। केवल ये अभी तक वृद्धावस्था pension धारकों के लिए लागू किया गया है। जितने भी वृद्धावस्था pension धारक है, यदि उन्होंने अपनी pension से अपने राशन कार्ड, जी हाँ आप सही सुन रहे हैं, अपने राशन कार्ड को लिंक नहीं कराया एक दूसरे से, यानी कि pension को और राशन कार्ड को लिंक नहीं कराया, तो उनके बैंक खाते में pension राशि नहीं पहुंच पाएगी, बैंक खाते में pension राशि ट्रांसफर नहीं की जाएगी। अब हमारे पास एक लिस्ट है, वह लिस्ट हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं। देखिए साथियों, ये हमारे पास एक लिस्ट है। सबसे पहले आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, total application was family ID not found, यानी कि ये उन pension धारकों की लिस्ट है जिनकी फैमिली आईडी अभी फाउंड नहीं हो पाई है, फैमिली आईडी उनको नहीं मिल पाई है। तो यहाँ पर यह कार्य आपको करना है। यहाँ पर pension स्कीम का नाम दिया गया है, जिसमें आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, थोड़ा धुंधला धुंधला आपको दिखाई दे रहा होगा। इसमें लिखा है old age pension, old age pension इसमें लिखा हुआ है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ब्लॉक नेम लिखा मिलेगा, यहाँ पर पंचायत का नाम होता है, यहाँ पर विलेज नाम भी दिया गया है। और इसमें देखिए लिखा है राशन कार्ड नहीं है, राशन कार्ड नहीं है, राशन कार्ड यहाँ पर ये सभी अपडेट की गई है, इनका राशन कार्ड नंबर यहाँ नहीं है। तो ये आपको हम आपको दिखा रहे हैं। तो यदि अभी तक आपकी भी फैमिली आईडी यानी कि जो राशन कार्ड नंबर है वह आपका लिंक नहीं हुआ है, तो जल्द से जल्द आप ये कार्य अपना पूर्ण करा लीजिएगा, अन्य हो सकता है इस बार आप इस pension से वंचित रह जाए। यहाँ पर जो pension धारक है बेनिफिशरी, उनका नाम यहाँ पर देखने को मिलेगा, उनके पिताजी का या फिर उनके पति पिता का, देखिए उनके पिता का या फिर हस्बैंड का यानी कि पति का। यहाँ पर मोबाइल नंबर अपडेट किया गया था। यहाँ पर कैटेगरी देखिए ओबीसी, ज़्यादातर ओबीसी वाले हैं, और यहाँ पर एज भी दिखाई गई है, यहाँ पर आप उम्र भी देख सकते हैं। तो ये अभी तक जो नियम बनाया गया है ये अभी जो वृद्धावस्था pension धारकों के लिए उनके लिए अभी निकाला गया है। देखिए जिन pension धारकों ने यह कार्य अपने पूर्ण नहीं किए हैं, कंप्लीट नहीं किए हैं, तो उनको pension राशि नहीं मिल पाएगी जनवरी, February, मार्च महीने की। बात कर लेते हैं कि pension राशि किन को मिलेगी। जिन pension धारकों ने समय रहते हुए अपने ये सभी कार्य कंप्लीट कर लिए हैं, जिनके आवेदन फार्म में pension के जो गलतियां थी उन्होंने वह ठीक कर ली है। यदि किसी pension देखिए तीन महीने की है तीन हज़ार रुपये, जिस pension धारक की तीन महीने की रुक रही है तो उनको तीन हज़ार रुपये मिलेंगे। जिन pension धारक की छः महीने की रुकी हुई है तो उनको यहाँ पर छः हज़ार रुपये सरकार की तरफ से दिए जाएंगे।
और यदि किसी pension धारक की नौ महीने की pension राशि रुक रही है तो उनको नौ यानी कि नौ हज़ार रुपये सरकार pension राशि उनके बैंक खाते में ट्रांसफ़र करेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो pension राशि दी जा रही है एक हज़ार रुपये प्रति महीने सरकार pension राशि देती है, तीन महीने के हो जाते हैं तीन हज़ार रुपये। अब ये जो तीन हज़ार रुपये pension के हैं, ये विधवा महिलाओं को, तलाकशुदा महिलाओं को, वृद्धावस्था pension धारकों को और दिव्यांग pension धारकों को दिए जा रहे हैं। लेकिन जो कुष्ठ अवस्था pension धारक है उनको हर महीने तीन हज़ार रुपये pension के सरकार दे रही है। अब यदि कोई कुष्ठ अवस्था pension का लाभ ले रहे हैं और उनकी pension दो महीने की रुक रही है तो उनको छः हज़ार रुपये मिलेंगे, और यदि तीन महीने की रुक रही है, अब उनके आवेदन फॉर्म में कोई भी गलतियां नहीं है, अधिकारी द्वारा रीवेरीफाइड कर लिया गया है, तो उनको तीन महीने के नौ हज़ार रुपये सरकार की तरफ से दिए जाएंगे। तो इस प्रकार से सरकार रुकी हुई pension भी ट्रांसफर कर रही है और जनवरी, February, मार्च महीने की तीन तीन हज़ार रुपये pension राशि लाभार्थियों को दे रही है। अब यहाँ पर देखिए एक स्टेटस और हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए आप एक pension धारक का स्टेटस देख रहे हैं, जिसमें जो पर्सनल डिटेल है वह हमने यहाँ पर हाइड की गई है। एप्लीकेशन आईडी जैसे हाइड की गई है हमने, बेनिफिशरी का नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं, बेनिफिशरी कोड, एजेंसी कोड, ये सभी चीज़ें हमने हाइड की गई है। अब देखिए इनका एनपीसीआई मैपिंग हो गया है क्योंकि आधार बेस्ड इनको पेमेंट किया जा रहा है, है ना। अब यहाँ पर देखिए तीन हज़ार रुपये इनकी अमाउंट यहाँ पर आप देख सकते हैं। रिक्वेस्ट डेट तेरह February 2024 में कंप्लीट हो गई थी। वैलिडेशन स्टेटस 24 February 2024 में वैलिड हो गया था। अब देखिए ये कार्य कंप्लीट होने के बाद ये इस यहाँ पर इस प्रोसेस में चला गया, यानी कि फंड स्टेटस में पहुंच गया है। अब जो फंड स्टेटस है वह अंडर प्रोसेसिंग में है, अंडर प्रोसेसिंग में है एजेंसी के साथ। कब से है? चौदह February 2024 से ही। अब जैसे ये कार्य कंप्लीट होगा तो ऑटोमेटिक ये कार्य भी कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि फाइन जो फाइल स्टेटस है ये भी कंप्लीट हो जाएगा और जहां पर पेंडिंग एट पीएमएस है ये यहां से हट जाएगा, यहां पर तारीख आ जाएगी, है ना। अभी तक जो कार्य रुक रहे हैं वे अंडर प्रोसेसिंग में है और पेंडिंग है पीएफएमएस पर। तो कुछ दिनों का समय जरूर लगेगा, हो सकता है तीन दिन का लग जाए, चार दिन का, पाँच दिन का या छः दिन का। तो ऑटोमेटिक ही ये कार्य कंप्लीट हो जाएंगे और फिर आपके बैंक खाते में जल्द ही ये तीन हज़ार रुपये की pension राशि ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। जिनको जनवरी February pension दी जाएगी तीन हज़ार रुपये, तो उनको ये pension राशि मिल जाएगी। जिनकी रुक रही है, यदि जैसे हमने आपको बताया छः महीने की है तो छः हज़ार रुपये, और यदि नौ महीने की है तो नौ हज़ार रुपये। अब डिपेंड करता है कि आप किस pension का लाभ ले रहे हैं।
जैसे हमने आपको अभी समझाया, अभी आपको बताया। जब आप ऑनलाइन अपनी पेंशन का स्टेटस देखेंगे पीएफएफ यानी कि पीएफएमएस के माध्यम से, तो यदि देखने पर आपका भी इस प्रकार से कुछ शो हो रहा है, यहाँ पर पेंडिंग एट पीएमएस आ रहा है और क्रेडिट स्टेटस पेंडिंग शो हो रहा है, तो आपको जल्द ही सरकार की तरफ से पेंशन का लाभ दिया जाएगा। फरवरी महीने में ही आपके बैंक खाते पेंशन राशि को ट्रांसफर कर दी जाएगी। जितने भी उत्तर प्रदेश के अधीन आने वाले दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था, तलाकशुदा पेंशन धारक हैं, उन पेंशन धारकों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि सरकार द्वारा जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की पेंशन राशि को ट्रांसफर करना प्रारंभ कर दिया गया है। बहुत से पेंशन धारक हैं जिनको पेंशन का लाभ मिल भी गया है। तो यदि इस प्रकार से आप भी शो हो रहा, आपके में भी शो हो रहा है और आप भी उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, पेंशन प्राप्त करें उत्तर प्रदेश में रहकर, तो आपको जल्द ही पेंशन का लाभ सरकार की तरफ से दे दिया जाएगा। आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। यदि जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।